नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 31 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में ये अपना कार्य कर रहे हैं, अपने जीवन के बारे में जानना चाहते हैं, सफलता व प्रगति के बारे में जानना चाहते हैं और आगे व्यापार कर सकते हैं कि नहीं, इस महत्वपूर्ण विषय पर जानना है और जीवन पर क्या ग्रोथ मिलेगी, क्या दिक्कतें आएंगी, इन सारे महत्वपूर्ण विषयों पर इनको जानना है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को हमने गहराई पूर्वक सुन लिया है, समझ लिया है। अब बताने का कोशिश करूंगा, जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, इन सारे विषयों पर बात करके आपको बताएंगे एवं समझाएंगे। अगर मैं पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूँ तो बहुत शानदार हथेली है और बहुत ज़्यादा चमत्कारी योग इस हाथ पर बने हुए हैं। इस प्रकार के चमत्कारी योग अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर बने होते हैं तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में ग्रोथ, सफलता व प्रगति तय है, नो डाउट। तो आइए एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर दिख रही है एक ज़बरदस्त, एक ज़बरदस्त दिख रही होगी आपको ये बेहतरीन सी जीवन रेखा। अगर इस प्रकार की स्मूथ और चमत्कारी जीवन रेखा किसी व्यक्ति के हथेली पर हो तो ऐसे भी जीवन में भाग्योदय होता है। और इसी जीवन रेखा पर कंटिन्यू प्रगति की रेखा जिंदगी में 100% ग्रोथ को बताती है। अगर जीवन रेखा पर आपके प्रोग्रेस लाइन हो तो ये 1000% ग्रोथ को बताती है, 1000% सफलता व प्रगति को बताती है। इस केस में व्यक्ति के जीवन में ग्रोथ को लेके, प्रगति व सफलता को लेके कभी भी किसी भी प्रकार से समस्याओं का सामना बिल्कुल भी नहीं करना पड़ता है। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो एक चमत्कारी दिख रही है आपकी भाग्य रेखा, आगे भी भाग्य रेखा बहुत शानदार। तो भाग्य रेखा भी अद्वितीय आला दर्जे की है, भाग्य रेखा में भी कोई कमी नहीं है। यहाँ भी एक जबरदस्त ट्रायंगल, क्या बात है। अगर मैं आगे विचार कर लूं तो एक चमत्कारी दिख रही है ये सूर्य रेखा, ये ट्रायंगल भी बहुत गजब है। तो इस प्रकार की सूर्य रेखा के साथ त्रिभुज साइन जातक के जीवन में भाग्योदय को बताते हैं और आपकी रेखाओं की बनावट आपके जीवन पर आने वाले तरक्की व प्रगति को बताते हैं। आपकी रेखाओं की बनावट आपके आने वाले जीवन में दिक्कतों को भी समझाती है। इसके बाद अगर मैं विचार कर लूं, चीज़ों को और समझ लूं, तो मंगल रेखा बहुत अद्वितीय है। अब देखो, मंगल रेखा का बड़ा इंपॉर्टेंस होता है आपके जीवन में। अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर एक शानदार जानदार मंगल रेखा हो तो जीवन में ग्रोथ तो होता ही है, जीवन में प्रगति व सफलता तो होती ही है, नो डाउट। लगभग लगभग प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में है, तो ये एक प्रकार की राजयोग कारक स्थिति है। मैं प्रायः कहता हूँ अपने वीडियोस में कि अगर आपके प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में है ना, तो ये एक चमत्कारी स्थिति होती है, राजयोग कारक स्थिति होती है। इस केस में व्यक्ति का जीवन बहुत कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतता है, कंफर्टेबल लाइफ में कोई समस्या नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, जीवन में तनाव कम रहता है और जीवन बहुत शानदार तरीके से बीतता है। अगर आपके प्लैनेट्स अच्छे हैं और उसके साथ साथ सपोर्ट करने के लिए लाइंस भी अच्छे हों तो, तो आपके प्लैनेटरी कंडीशंस भी बहुत ही अच्छे हैं और लाइंस तो एकदम शानदार जानदार रूप से मुझे दिख रहा है, एकदम बेहतरीन रूप से मुझे दिख रहा है। तो दोनों ही चीज़ें आपके हाथ पर परफेक्ट है, जो जीवन में ग्रोथ को बताती हैं, जीवन में सफलता व तरक्की को बताती है। चलिए अब हम आगे विचार करते हैं, आगे और चीज़ों को समझते हैं, जानने का कोशिश करते हैं, बताने का कोशिश करते हैं। तो आइए देखते हैं कि अब नेगेटिविटी क्या है और उसके बाद क्वेश्चंस को सुनेंगे और कब भाग्योदय होगा आपका, कब आपका भाग्योदय होगा उस विषय पर भी हम विचार करेंगे। तो नेगेटिविटी क्या है, आप यहाँ पर देखो तो शुरुआती दौर से भाग्य रेखा नहीं है, मतलब hundred one percent starting phase से आपके जीवन में संघर्ष रहेगा, आपको संघर्षों का सामना करना पड़ेगा आपके जीवन के प्रारंभिक समय से। संघर्षमय जीवन रहेगा, संघर्ष जीवन में बना रहेगा और उस वजह से आप मानसिक तनाव में रहेंगे, उस वजह से आप मानसिक विडंबनाओं के शिकार रहेंगे कि आपके जीवन में ज़्यादा संघर्ष होते हैं और आपको ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इसके बाद अगर मैं देख लूँ और क्या नेगेटिविटी है, तो व्यापार की रेखा अभी हाथ पर नहीं है, तो अभी आप कोई भी व्यापार करेंगे तो सक्सेसफुल नहीं रहेगा, दिक्कतें आएंगे, परेशानी आएंगी। और जब भाग्य रेखा ना हो तो पारिवारिक रूप में भी जातकों को संघर्ष का सामना करना पड़ता है, पारिवारिक रूप में भी जातक को परेशानियों व तनाव का सामना करना पड़ता है, जीवन पारिवारिक रूप में भी तनाव व परेशानियों से ग्रसित रहते हैं, नो डाउट। और अगर बुध रेखा हाथ पर ना हो तो जीवन पर यह भी एक परेशानी का कारण बनता है। इस केस में भी जातक के जीवन में धन की दिक्कतें होती है, धन का अभाव होता है और अगर ये कोई भी कार्य करते हैं तो उसमें इनको सक्सेस कम मिलता है, उसमें इनको दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो ये रियलिटी है, ये सच है। अगर मैं आगे देख लूँ, आगे विचार कर लूँ तो और भी चीज़ें हैं इनके हाथ पर जो देखने लायक और समझाने और बताने लायक है। नेगेटिव चीज़ में बृहस्पति गड़बड़ है तो पारिवारिक रूप में आप तनावग्रस्त रहेंगे, पारिवारिक रूप में आप परेशानीजनक रहेंगे, पारिवारिक संदर्भ में दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ेगा, ये डेफिनेट है, ये डेफिनेट है। चलिए अब हम जीवन रेखा से आगे के लाइफ को कवर करते हैं।
तो ये माइंड लाइन, ये लाइफ लाइन हाईली इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंसी के साथ कार्य करते हैं। कुछ ट्रायंगल्स थे जो नेगेटिविटी दूर कर रही है। प्रोग्रेस अच्छा है, मतलब जीवन में कुछ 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 ग्रोथ मिला है, लेकिन संतुष्टिजनक ग्रोथ नहीं मिला है आपके जीवन में, ये रियलिटी है। इसके बाद आप देखेंगे एक प्रगति की रेखा, ये लगभग आपके तेईस चौबीस में है, एक लगभग छब्बीस में, आगे भी जीवन रेखा बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। तो आप मान के चल लो कि 28 वर्ष के बाद तनाव खत्म थे और भाग्य रेखा का साथ 30 ईयर्स से है, तो 30 ईयर्स के बाद आपके जीवन में मैक्सिमम ग्रोथ का टाइम आएगा, मैक्सिमम प्रगति का टाइम आएगा, आपको तरक्की, प्रगति व सफलता देखने को जरूर मिलेगी। मंगल रेखा अच्छी है, जीवन में बचाव कराती है, लग्जरियस लाइफ के योग बने हैं वो तो रहेगा। थोड़े स्ट्रेस का लाइन है, बहुत ज़्यादा नहीं। मनी मैनेजमेंट की रेखा भी कितनी ज़्यादा शानदार है, पैसे आते हैं, थोड़े बहुत स्ट्रेस मुझे दिख रहे हैं समान। शुक्र मंगल बढ़िया है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी, कंफर्टेबिलिटी में तो कोई प्रॉब्लम्स ही नहीं है। बेहतरीन थंब, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है, युवाकृति जय भी सपोर्ट चाहिए मिल जाएगा। डिजायर्स के अच्छे लाने तो महात्माकांक्षी और गजब का थंब है तो व्यक्तित्व शानदार, समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी समझदार है। फिंगर पर कड़ी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं। टिंड करे अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबे तो मेहनती, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फर्स्ट फलेंस के ऊपर है। कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल है, परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं। थोड़े दबाव है तो यहाँ पर क्या है ना, जातक बहुत इंडिपेंडेंट सोच के होते हैं, अपने हिसाब से चलते हैं। बाकी माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज है, हृदय रेखा काफ़ी शानदार, स्ट्रांग हृदय के मालिक है, बैलेंस अच्छा, दिल दिमाग के तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती। जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा है तो भाग्य का साथ और विकास मिलेगा। गजब की ये भाग्य रेखा कुछ ट्रायंगल्स के साथ है। या भी एक ज़बरदस्त सूर्य रेखा, यहाँ से भी दो दो ट्रायंगल, क्या बात है। बुध पे कड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। पैतृक संपत्ति के लाइंस भी बने थे, पैतृक संपत्ति का सुख भी मिलता है। दोनों मंगल बढ़िया है तो हाईली एनर्जेटिक है, पराक्रमी है, समर्पित है। भाग्य रेखा बेहतरीन है, बुद्ध रेखा थोड़ी और बन जाए तो व्यापार में आपको सफलता भी मिलेगी, तरक्की भी मिलेगी। अभी तो व्यापारिक दृष्टिकोण से थोड़ी कमी का ही सामना करना पड़ रहा है। चंद्रमा अच्छा है, जीवन पर जब भी धन चाहिए आ ही जाता है, पैसे को लेकर विशेषतम दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता है। तो यहाँ पर से ये था इनके तले का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, लाइक कर दे, कमेंट करें, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा व्हाट्सअप में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।